तो वहीं जेडीयू कार्यकारिणी की बैठक में nitish kumar ने बिहार को vishesh rajya ka darja और बिहार में आरक्षण से जुड़ा कोटा संविधान की 9वीं अनुसूची में शामिल करने की डिमांड कर दी है। बीजेपी के साथ अटूट रिश्ते के दावे के बीच मांगों के जरिए जेडीयू ने विधानसभा चुनाव से पहले अपनी अहमियत भी दिखाना चाहता है।
जेडीयू की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में बिहार के लिए केंद्र सरकार से स्पेशल कैटेगरी स्टेटस या vishesh rajya ka darja देने की मांग करते हुए एक प्रस्ताव भी पारित हुआ। बिहार को vishesh rajya ka darja देने की मांग लंबे अरसे से की जा रही है। जेडीयू की बैठक में इस बात को माना गया कि बिहार को vishesh rajya ka darja दिए जाने का इंतजार काफी हो चुका है। राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक के बाद मीडिया से बातचीत में जेडीयू नेता केसी त्यागी ने कहा कि बिहार में आरक्षण कानून पर लगी रोक को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी जाएगी। साथ ही ये भी कहा कि बिहार को vishesh rajya ka darja दिलाने के लिए लड़ाई लड़ते रहेंगे।
जो बिहार सरकार ने आरक्षण लागू किया था, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने, हाई कोर्ट ने बैन लगाई है, उस पर हम सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे। प्रस्ताव में दोनों चीजें लिखी हुई हैं, vishesh rajya ka darja और स्पेशल इकोनॉमिक पैकेज के लिए हम लड़ते रहे।
इसके साथ ही जेडीयू की बैठक में बिहार राज्य के आरक्षण को बचाने की भी बात कही गई। पार्टी की ओर से कई संकल्प लिए गए। जो प्रमुख मांगे थी उनमें बिहार को विशेष दर्जा या विशेष पैकेज, बिहार में बढ़े आरक्षण का कोटा नवीं अनुसूची में शामिल हो, नीतीश के नेतृत्व में बढ़ने का प्रण लिया गया। बिहार में अगले साल विधानसभा के चुनाव होने हैं। ऐसे में जेडीयू ने बिहार के लिए vishesh rajya ka darja के साथ ही आरक्षण के मुद्दे पर भी अपनी राय जाहिर कर दी है। बीजेपी के साथ दोस्ती बरकरार रखने के साथ ही पार्टी की पुरानी डिमांड को सामने रखकर जेडीयू ने अपनी अहमियत अगले चुनाव में भी जताने की कोशिश की है। News18 के लिए दिल्ली से अमितेश सिंह के साथ ब्यूरो रिपोर्ट।